अपने चैनल Study with Pradeep में आपके लिए लेकर के आए हैं बेहतरीन बैच उत्तर प्रदेश में बायोलॉजी के अभ्यर्थियों के लिए जो इंटरमीडिएट की इस बार परीक्षा देने जा रहे हैं उनके लिए Study with Pradeep एक महत्वपूर्ण सेशन स्टार्ट कर रहा है जो कि पब्लिक है। आप सभी लोग जल्दी से जुड़ें और इस बायोलॉजी के सेशन का आनंद उठाएं, ऐसी उम्मीद हम आपसे करते हैं। प्यारे मित्रों, आपको बताते चलें कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड का जो इस बार का सिलेबस है दो हज़ार तेईस का जो क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस है उसमें सिर्फ आपको ग्यारह चैप्टर पढ़ने हैं। आज एक नवंबर है और आज से स्टार्ट होता है आपका crash course का ये महत्वपूर्ण बैच और ये आपको ले चलेगा सत्तर में सत्तर के स्कोर की तरफ। तो जल्दी से चैनल को करिए सब्सक्राइब, अपने मित्रों को भी करिए शेयर और सेशन को करिए स्टार्ट। तो यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप सिलेबस पे एक नजर डालें तो जो सिलेबस का पहला चैप्टर है, जिसे यूनिट आप अलग अलग यूनिट में बांट दिए हैं, जो पहला चैप्टर है जिसका नाम है जनन, जीवों में जनन, वह चैप्टर आपका कोर्स से निकाल दिया गया है। ठीक, इस समय वह कोर्स में एडेड नहीं है। कोर्स में जो एडेड है वहां पे आपका दूसरा चैप्टर है जिसका नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। यहां से आपका कोर्स स्टार्ट होता है और क्रम वाइज आगे बढ़ता हुआ चलेगा। इसके बाद तीसरा चैप्टर है, फिर फोर्थ नंबर का चैप्टर, लेकिन ये सभी एक चैप्टर निकलने की वजह से क्रम इनका आगे आ गया। कोर्स की अगर बात करें तो टोटल सोलह चैप्टर आपके कोर्स में दिए गए हैं, लेकिन उसमें से पांच चैप्टर बोर्ड के द्वारा काट दिया गया है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, इससे पहले कोविड का सफर था और बोर्ड का ऐसा मानना था कि पढ़ाई पूरी हो नहीं सकती थी, इसलिए ऐसा किया गया था। तो आज हम लोग स्टार्ट करने चल रहे हैं अपने पहले महत्वपूर्ण चैप्टर को जिसका नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। अब आपका काम है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने मित्रों को भी जोड़िए, संख्या अपनी तेजी के साथ बढ़ाइए और हम लोग सत्तर के सत्तर के स्कोर के तरफ बहुत तेजी से आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। सबसे पहले अगर आज के चैप्टर की बात करें तो इसका नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। क्या कहते हैं? पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। अगर हम इसको इंग्लिश में कहें तो इसका नाम होता है sexual reproduction in flowering plant. Sexual reproduction in flowering plant. कुछ हम लोग चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले आप जब क्लास ट्वेल्थ में पढ़ रहे थे, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़े थे, यानी जीवों का वर्गीकरण पढ़े थे, तो जीवों के वर्गीकरण के समय आपने पढ़ा था कि जीवों को जो पादप जगत था, जब पांच जगत सिस्टम पढ़े थे तो पांच जगत सिस्टम में जब पादप जगत में पहुंचे थे तो वहां पे पढ़े थे पादप जगत को अलग अलग डिवीजन में बांट दिया गया। याद होगा आपको, पहले डिवीजन का नाम थैलोफाइटा होता था, फिर ब्रायोफाइटा आता था, टेरिडोफाइटा आता था, जिम्नोस्पर्म आता था और एंजियोस्पर्म आता था। ठीक, जब एंजियोस्पर्म में आप पहुंचते थे तो एंजियोस्पर्म को आप लोग क्या कहते थे?
आवृत बीजी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? एंजियोस्पर्म को आवृत बीजी कहते थे। और आवृत बीजी जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एंजियोस्पर्म कहते हैं। तो एंजियोस्पर्म में ऐसा एक पौधा था जिसमें पुष्प बनता था, बाकी किसी जो और डिवीजन थे उसमें पुष्प का निर्माण नहीं होता था। पुष्प का निर्माण होता है। पहले तो एक नंबर की चीजें यहाँ पे आपकी हैं। इसके पहले जो था अनावृत बीजी पौधा जिसे आप जिम्नोस्पर्म कहते हैं, उसमें बीज तो बनता था लेकिन उसमें पुष्प का निर्माण नहीं होता था। और प्रश्न पूछा जाता है कि अनावृत बीजी पौधे में बीज को के ऊपर छिलका नहीं पाया जाता, यानी उसे नग्न बीजी कहते हैं। ऐसा क्यों होता था? आप कहेंगे क्योंकि उसमें फल का विकास, जो बीज का विकास होता है वो फल के अंदर नहीं होता, इसलिए फल का छिलका नहीं पाया जाता। आगे हम आपको बताएंगे, ठीक। तो ये एंजियोस्पर्म था, आवृत बीजी था, जिसका मुख्य लक्षण ये होता था, कहाँ पे पढ़े थे? इलेवेंथ में। इसका मुख्य लक्षण ये था कि इसमें पुष्प पाया जाता था। और पुष्प का जो मेन काम है पुष्प का, वह है बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें जीव विज्ञान की दृष्टि से, तो जीव विज्ञान में इसका मुख्य काम होता है पुष्प का, जल्दी बता दीजिए कौन सा मुख्य कार्य था? इसका मुख्य काम था लैंगिक जनन करना। कौन सा काम करना? लैंगिक जनन करना। अब बहुत से ऐसे पौधे हैं जो बड़े हैं लेकिन इसमें लैंगिक जनन के अलावा अलैंगिक जनन भी पाया जाता है। जैसे आपने गुलाब देखा होगा तो गुलाब को आप क्या काम करते हैं, काट करके लगा देते हैं, उसमें लैंगिक जनन के जगह पे कौन सा जनन हो जाता है, अलैंगिक जनन हो जाता है, या उसी को हम लोग कायिक जनन कहते हैं। उसकी स्टेम को काट के लगा दिया जाता है। आपने देखा होगा आलू को काट करके लगा दिया जाता है, वो उसका तना है, मॉडिफाइड तना है। आलू क्या है? पौधे का मॉडिफाइड तना है, उसे काट करके लगा देते हैं, नया पौधा उगाता है। अदरक को तोड़ करके लगाया जाता है, नया पौधा उगाता है। एक्चुअली में ये सभी चीजें आपके चैप्टर नंबर फर्स्ट में है, लेकिन वो हमें पढ़ना नहीं है। तो जनन मुख्यतः होते हैं दो प्रकार के। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक होता है अलैंगिक जनन और दूसरा होता है लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन ऐसे जनन को कहते हैं जिसमें एक पेरेंट की आवश्यकता हो। अलैंगिक जनन में कितने पेरेंट की आवश्यकता होती है? अलैंगिक जनन की अगर हम बात करें, अलैंगिक जनन में तो एक जनक की आवश्यकता होती है। जनक कितने चाहिए? यानी जनक मतलब पेरेंट, तो पेरेंट कितने चाहिए? एक पेरेंट की आवश्यकता होती। जबकि वहीं पे जब हम लैंगिक जनन की बात करते हैं तो लैंगिक जनन में हमारे पास कितने लोगों की आवश्यकता होती है? लैंगिक जनन में दो पेरेंट की आवश्यकता होती है। जनक कितने चाहिए होते हैं? यहाँ पे जनक चाहिए होते दो, पेरेंट कितने चाहिए? दो चाहिए होते हैं, और वो भी विपरीत लिंग वाले। कैसे चाहिए? विपरीत लिंग वाले चाहिए, तब जाकर के ये मिल करके किसका निर्माण करते हैं? लैंगिक जनन का निर्माण करते हैं। अब ये अलग की बात है कि यह विपरीत लिंग एक शरीर में हो या दो शरीर में हो। अगर यह विपरीत लिंग दोनों एक ही शरीर में है, अगर एक ही शरीर में, ध्यान से नोट करते चलिए, एक ही शरीर में दोनों लिंग पाए जाएं, एक ही शरीर में दोनों लिंग पाए जाएं, दोनों लिंग पाए जाएं, यानी नर का और मादा का, नर और मादा दोनों लिंग पाए जाएं, तो ऐसे पादप को या ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं? बाइसेक्सुअल कहते हैं या द्विलिंगी कहा जाता है। क्या कहते हैं? द्विलिंगी कहा जाता है। अगर किसी शरीर में, किसी शरीर में एक ही शरीर में कितने शरीर में एक लिंग पाया जाए, कितने एक लिंग पाए जाए, तो ऐसे चाहे वो नर होगा अब या क्या होगा, मादा होगा, तो ऐसी स्थिति में उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक लिंगी कहते हैं। जैसे मनुष्य क्या है? एक लिंगी है, ठीक है, मनुष्य क्या है? एक लिंगी है। यानी दो प्रकार के जीव हो गए, एक जीव में एक ही प्रकार के, एक ही शरीर में दोनों लिंग पाए जाते हैं, नर के भी लिंग पाए जाएंगे और मादा के भी लिंग पाए जाएंगे। ऐसे प्राणी को हम लोग द्विलिंगी कहते हैं। और जब एक ही शरीर में एक ही लिंग पाया जाए, चाहे नर का चाहे मादा का, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक लिंगी कहते हैं। अब जो अलैंगिक जनन होता है, इसमें एक भाग इसका और हो जाता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं? कायिक जनन कहते हैं। कायिक का मतलब होता है, काया मीन्स होता है शरीर। काया मीन्स क्या होता है? काया मीन्स होता है शरीर, यानी किसी भी जीव का विकास शरीर की वृद्धि से या शरीर के हिस्से के कटने की वजह से हो, ऐसे जीवों को हम लोग कायिक जनन कहते हैं। यह मुख्यतः पादप में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? पादप में पाया जाता है। और अगर हम पादप की शरीर की बात करें तो इसमें क्या पाया जाता है? जड़ पाया जाता है, तना पाया जाता है और क्या पाया जाता है? पत्ती पाई जाती है। आपको पता है बहुत सी ऐसी जड़ें हैं जिन्हें फिर से काट करके बोया जाता है और पौधे का विकास होता है, उसे हम लोग कायिक जनन में रखते हैं। तना हमने गुलाब का नाम ही लिया आपका, और पत्तियां जिसमें आपके दो पौधे आते हैं, जिसे आप एक तो जानते हैं अजूबा का पौधा कहते हैं, ब्रायोफिलम कहते हैं। ब्रायोफिलम में कायिक जनन पाया जाता है। एक्चुअली में ये सभी चीजें आपके चैप्टर नंबर वन में दी गई हैं, लेकिन चूंकि कोर्स से रिमूव हो गया तो है नहीं, तो कनेक्शन के लिए हमें इतनी कुछ चीजों पे थोड़ा सा जहन रखना है, ध्यान रखना है और चीजों को ध्यान रखते हुए आगे की दिशा में अग्रसर हो जाना है। उम्मीद करूंगा कि यहाँ तक किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। बहुत बेसिक लेवल का है और आप इतनी चीजों को जानते होंगे कि अगर एक पेरेंट है और उसमें एक ही जनक है तो उसे अलैंगिक जनन का निर्माण होगा। अगर जनक दो हैं यानी विपरीत लिंग वाले नर और मादा दो हैं तो इसमें लैंगिक जनन बनेगा। अगर दोनों लिंग एक ही शरीर में है तो उसे हम लोग द्विलिंगी कहेंगे। अगर दोनों शरीर अलग अलग लिंग में है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, एक लिंगी कहेंगे। और ये हमारे चैप्टर की शुरुआत हो जाती है यहाँ से। अब हम एक एक करके चीजों को देखते हुए आगे की दिशा में बढ़ जाएंगे। आवृत बीजी आपको समझ में आ गया होगा। आवृत बीजी किसे कहा जाता है? पुष्पों का वह, पौधे का वह खंड या वह डिवीजन जिसमें पुष्प का निर्माण होता है उसे हम लोग आवृत बीजी या एंजियोस्पर्म के रूप में जानते हैं। एंजियोस्पर्म का मुख्य लक्षण इसमें पुष्प का पाया जाना और पुष्प का मुख्य कार्य होता है जीव विज्ञान की दृष्टि से इसका मुख्य काम होता है लैंगिक जनन करना। आपकी एन सी ई आर टी आपके पास होगी, एन सी ई आर टी में जब आप डिस्कस करेंगे, पढ़ेंगे तो वहां पर दिया गया है पुष्प का मुख्य काम होता है कि जो है सेंट बनाने के काम करता है, कीटों को अट्रैक्ट करने का काम करता है, ह्यूमन की फीलिंग के साथ खेलता है। तो ये चीजें हमारी बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, हम जीव विज्ञान पढ़ रहे हैं, जीव विज्ञान की दृष्टि से देखना है। जैसे पुष्प पे बहुत सारी किताबें, बहुत सारी कविताएं, बहुत सारी रचनाएं लिखी गई हैं, लेकिन उसका हमारे जीवन से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे हम जीव विज्ञान की दृष्टि से पढ़ेंगे और जब जीव विज्ञान की दृष्टि से आप इसे देखने का प्रयास करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो पुष्प है इसका मुख्य कार्य होता है लैंगिक जनन करना और इसका कोई भी कार्य नहीं है। और लैंगिक जनन करने के लिए जो आवश्यकताएं हैं, कीटों को अट्रैक्टिव करना यानी बुलाना अपने पास, परागण करना, वह इसका मुख्य कार्य के अंतर्गत आता है। उम्मीद है कि यहाँ तक आपको कोई तकलीफ, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं और हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। पहले पॉइंट पे आ जाते हैं और पहला पॉइंट हमारा स्टार्ट होता है यहाँ से। पुष्पी पादपों का लैंगिक जनन हम लोग पढ़ रहे हैं और उसमें पहली टॉपिक है पुष्प और पुष्प की संरचना। पुष्प और पुष्प की संरचना। चलिए पुष्प, अगर हम पुष्प की संरचना की बात करें तो पुष्प कैसे आप देखेंगे, पुष्प को ऐसे हम अपनी जुबा अपने लिए बनाते हैं कुछ इस प्रकार से, जिसमें हम सभी भागों को दिखा सकें। तो ये हो गया मान लीजिए इसका डंठल का हिस्सा, ये इसके ओवरी का हिस्सा हो गया, हो गया ठीक। और यहीं से निकला हुआ जो ये है, ये छोटे छोटे पत्तियां निकली हुई हैं, ठीक। ये पत्तियां, इसको सेपल कहते हैं, अभी आएगा नंबर। ये पत्तियां निकली हुई, ठीक। इस पत्तियों के बाद यहाँ पे बड़ी बड़ी पत्तियां निकली हुई जो पुष्प को चारों तरफ से घेरी हुई हैं, ठीक। मान लेते हैं ऐसे बड़ी बड़ी पत्तियां हैं जो पुष्प को चारों तरफ से क्या क्यों हैं, घेरी हुई हैं।
पुष्प को चारों तरफ से घेरी हुई, ठीक, ये हो गया। और यहीं पर अगर ध्यान से देखिए तो ऐसे आपको एक हिस्सा और बना देते हैं। ये हिस्सा का काम अभी हम बता रहे हैं, और एक हिस्सा यहाँ से बना दीजिए, इसका भी काम हम आपको बता रहे हैं, ठीक, ये हो गया। और इस पे ऐसे स्ट्रक्चर बना लीजिए, इस पे भी ऐसे बना दीजिए। अब देखिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, इसे हम लोग कहते हैं पेडिकिल। क्या कहा जाता है? पेडिकिल कहते हैं या पेडिसिल कहते हैं, पेडिकिल कहा जाता है, ठीक। और उसके बाद पेडिकिल के बाद ऊपर आ जाएंगे तो ये जो फूला हुआ हिस्सा है उसे हम लोग कहते हैं थैलमस। ये जो फूला हुआ हिस्सा है इसे क्या कहा जाता है? थैलमस कहते हैं। क्या कहा जाता है जल्दी बताइए? थैलमस कहा जाता है। इसके ऊपर आ जाए, जो ये छोटी छोटी पत्तियां बनी थी हरी वाली, इसे कहते हैं सेपल। क्या कहा जाता है? सेपल कहते हैं। इसके ऊपर चले जाएंगे तो इसे क्या कहेंगे? पेटल कहेंगे। ये वाला जो हिस्सा है इसे फिलामेंट कहते हैं, और इस वाले हिस्से को क्या कहते हैं? एंथर कहते हैं, और इन दोनों को स्टामिन कहते हैं। इस तरफ आ जाइए, इसी में अगर आप देखेंगे तो इसी में आपके क्या पाए जाते हैं, ऐसे ई बी सी डी वाला ए बना दीजिए, ठीक, ये इसका वो हो गया, ओव्यूल हो गया। इसे स्टिग्मा कहते हैं, इसे क्या कहते हैं? स्टाइल कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? ओवरी कहते हैं। और ये क्या कहलाता है? ओव्यूल कहलाता है। इनको एक साथ रखते हैं और क्या कहते हैं? कार्पेल कहते हैं। यानी पुष्प के कुल कितने भाग हो गए? चार भाग हो गए। कितने? चार भाग हो गए। एक को हम लोग क्या कहते हैं? इसी को प्लेसेंटेशन कहते हैं, ठीक है। कितने भाग हो गए? चार भाग हो गए। एक भाग का नाम हो गया आपका, यहाँ पे अगर देखिए तो सेपेल हो गया, जिसे हम लोग कहते हैं बाह्य दल। इसे कहा जाता है दल, इसे कहते हैं पुंकेसर या पुमंग, और इसे कहते हैं जायांग। ये मुख्य कितने भाग हो गए? चार भाग हो गए। किसी फूल के मुख्य चार भाग है। अब आप मेरी बात को सुनिए, आप गुड़हल देखते होंगे, गुड़हल में देखेंगे तो आगे की दिशा में एक हिस्सा ऐसे निकला रहता है। मान लीजिए कोई गुड़हल है और गुड़हल में ऐसे आगे के रूप में एक हिस्सा निकला रहता है, इधर इसका फूल है, ऐसे बड़ा सा इसका फूल है और इसमें से निकला हुआ है, ठीक है, और ये पीछे का फल। तो ये जब पीछे देखेंगे, ऐसे इसके ऊपर देखेंगे तो ऐसी एक संरचना दिखाई पड़ती है। देखे होंगे, नहीं देखे होंगे जाके देखिए। और फिर ऐसे देखे होंगे तो इस पे पांच या छह और दिखाई पड़ते हैं। फिर से देखिए, जैसे एक डंठल होती है, इस डंठल पे देखते हैं ऐसे ऐसे एक हिस्सा निकला रहता है इसमें गुड़हल में सबसे आसानी से देख सकते हैं। फिर इसके ऊपर देखते हैं ऐसे निकला रहता है और इसी के ऊपर छोटे छोटे फूल बने होते हैं। ठीक, गुड़हल के फूल में देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा हिबिस्कस में। और ये वाला हिस्सा जो देखेंगे ये ऐसे ऐसे दिखाई पड़ रहा है। ठीक, ये एक्चुअली में ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो जुड़ रहा है, ए ए ए ए, ए जो सब जुड़े हुए हैं, इन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, पुमंग कहते हैं। क्या कहते हैं? पुमंग कहते हैं। और ये जो हिस्सा है ये स्टिग्मा का हिस्सा, किसका हिस्सा है? स्टिग्मा का हिस्सा है। और इसी के बीच में से एक लाइन निकल करके जाती है, नीचे जाकर के ऐसे फूली रहती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ओवरी कहते हैं। और इसी बीच को हम लोग क्या कहते हैं, स्टाइल कहते हैं। ठीक, तो वही चीजें यहाँ पे दिखाने का प्रयास किया गया कि एक पुष्प पुष्प में कितने हिस्से होते हैं, चार हिस्से पाए जाते हैं। सबसे पहले जो हिस्सा होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, बाह्य दल कहते हैं। और एक ऐसा होता है हरे रंग का होता है और इसका मुख्य काम होता है, इसका मुख्य काम क्या होता है, आधार देना। पुष्प को आधार देने का काम करता है, आधार देने का कार्य करता है। कौन? जो आपका बाह्य दल है, आधार देने का कार्य करता है। जो पुमंग है, पुमंग का मुख्य काम क्या होता है, ये रंगीन होते हैं और इसके साथ ही साथ इनका मुख्य काम होता है कीटों को आकर्षित करना, कीटों को आकर्षित करना। और कीटों के आकर्षित करने का मुख्य उद्देश्य होता है परागण, आकर्षित करना। और ये अपने पास सेंट रखते हैं, क्या रखते हैं, सेंट रखते हैं, यानी महकते हैं, सेंटेड होते हैं, तो ये महकने का भी काम करते हैं। सॉरी, ये नहीं, गलत हो गया आपका, इसे दल कहते हैं। ये दल का काम है, किसका काम है, ये दल का काम है। ये दल वाला यहाँ पे है। ठीक, रंगीन होते हैं, पुष्प मुख्य काम है कीटों को रंगीन होते हैं, कीटों को आकर्षित करने का काम करते हैं। ये नर जनन भाग है। पुमंग क्या है, ये नर जनन हिस्सा है या नर जनन पार्ट है। और ये परागकण बनाता है, क्या बनाता है, परागकण बनाता है। और वही परागकण परागण में मदद करता है, जिससे जनन का कार्य पूरा होता है। ये स्त्री केसर है या स्त्री भाग है, स्त्री केसर है या ये कहें कि स्त्री भाग है। और स्त्री भाग में क्या होता है कि ये जो है बाद में इसकी जो ओवरी होगी, कहाँ गई, ये जो ओव्यूल है ये बीज बना लेता है। और जो ओवरी है, ओवरी कहाँ है, यहाँ पे कार्पेल ओवरी, जो ओवरी है एक इसका निर्माण कर देती है, फल का निर्माण कर देती है। तो ये आपका स्त्री केसर या स्त्री भाग होता है। पौधे के फूल में कुल चार भाग पाए जाते हैं। एक होता है उसका सेपल का हिस्सा, एक होता है उसके पेटल का हिस्सा, एक होता है उसके एंड्रोसियम या स्टामेन जो नर जनन भाग होता है, दूसरा जो होता है स्त्री केसर होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं या जायांग कहते हैं, या इसे कहीं कहीं पे आप देखेंगे तो पिस्टिल भी लिखा हुआ मिलेगा, बात एक ही है, पिस्टिल। तो ये सभी हिस्सा किसका होता है, पुष्प के होते हैं। आप देखिए किसी पुष्प में चार भाग पाए जाते हैं। अगर पुष्प के चारों भाग प्रेजेंट हैं, चारों भाग पाए जाते हैं तो ऐसे पुष्प को हम लोग कहते हैं पूर्ण पुष्प। क्या कहा जाता है? पूर्ण पुष्प। अगर किसी पुष्प में तीन भाग पाए जाते हैं, यानी किसी पुष्प में चारों भाग में से जो दो भाग हैं, दो भाग कौन कौन से, दो भाग कौन, जल्दी बताइए, सेपेल और पेटल, ये दोनों आधारी भाग कहलाते हैं। ये मुख्य भाग हैं और ये सभी पुष्प में पाए जाएंगे। जो अगले दो भाग हैं कौन कौन से, पुमंग, पुमंग और जायांग, पुमंग और जायांग, ये दो जो भाग होते हैं पुमंग और जायांग, ये जनन भाग होते हैं। किसी पुष्प में अगर सिर्फ पुमंग पाया जा रहा है, किसी पुष्प में, किसी पुष्प में यदि क्या पाया जाता है, सिर्फ, यदि सिर्फ पुमंग पाया जाता है, पुमंग पाया जाता है तो उस पुष्प को हम लोग नर पुष्प कहते हैं। क्या कहते हैं? नर पुष्प कहते हैं। चूंकि यहाँ पे दो भाग तो पहले से पाए जाएंगे आधार वाले सेपल पेटल, तो इसके पास कुल भागों की संख्या हो जाएगी तीन, सेपल, ठीक, पेटल और क्या पाया जाएगा, तीसरा भाग कौन सा हो जाएगा, और उसके साथ साथ स्टामेन। ये हो गया मेल प्लांट। अगर किसी पुष्प में, किसी पुष्प में अगर हम किसी पुष्प की बात कर रहे हैं, किसी पुष्प में क्या क्या पाया जा रहा है, यदि सिर्फ फीमेल पार्ट पाया जाता है, कौन सा, सिर्फ जायांग पाए जाते हैं, तो उसे भी हम लोग क्या कहते हैं, मादा, क्या कहेंगे, मादा पुष्प कहेंगे। और उस पुष्प में तीन हिस्से हो जाते हैं, कौन कौन सा, सेपेल रहेगा, पेटेल रहेगा और क्या हो जाएगा, सेपेल पेटल के साथ साथ कार्पेल हो जाएगा। तो ये तीन हिस्से हो जाते हैं। कहने का अर्थ है कि अगर पुष्प के चारों हिस्से प्रेजेंट हैं तो वह पुष्प होगा आपका कंप्लीट पूर्ण या पूर्ण पुष्प। अगर उसमें से एक भाग अनुपस्थित है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अपूर्ण पुष्प कहते हैं। कब? जब उसमें या तो नर हिस्सा पाया जाए या सिर्फ मादा हिस्सा पाया जाए, ऐसी कंडीशन को, ऐसे पुष्प को हम लोग क्या कहते हैं, अपूर्ण पुष्प कहते हैं। ये था कुछ बेसिक जानकारी जो पुष्प और पुष्प के भागों से संबंधित है। मुझे उम्मीद है कि आप इस चीजों को बहुत अच्छे से पढ़े होंगे, समझे होंगे। और आज का ये पहला वीडियो है आपके इसलिए है कि आप इससे जुड़ सकें, अपने दोस्तों को बता सकें, पढ़ने की शैली को समझ सकें, चीजों को समझ सकें। हमें इसी तरह से पढ़ना है, ये हमारा काम है। इससे ज्यादा काम हम करेंगे व्हाइट बोर्ड पे। आपका जो मुख्य कार्य है इसके बाद आपका काम है कि आपको N C E R T को क्या करना है, पढ़ना है, और उसके साथ ही साथ प्रैक्टिस पेपर हम आपको करवाएंगे। हर संडे को जितना हुआ रहेगा संडे को जैसे मान लीजिए इस संडे तक हमारा ये चैप्टर अगर कंप्लीट हो जाता तो इस संडे को इसका पूरा कंप्लीट पैकेज आपको मिल जाएगा। विद्या क्वेश्चन बैंक से आपको पूरा सॉल्व करा दिया जाएगा। यह चैप्टर आपका इस संडे को ही कंप्लीट हो जाएगा अगर कंप्लीट होता। अगले संडे को हम लोग अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे और अगले मंडे से उसको भी जब कंप्लीट कर लेंगे तो उसका भी संडे को पूरा प्रैक्टिस पेपर हो जाएगा। दो नंबर का, एक नंबर का, तीन नंबर का क्वेश्चन, लॉन्ग वाले क्वेश्चन रुके रहेंगे, वो बाद में प्रैक्टिस कराए जाएंगे। कहने का अर्थ है कि बस आपको जुड़ना है और आज से अपने पठन पाठन को शुरू कर देना है। आप विश्वास करके चलें कि अगर आप साथ साथ चलते हैं तो आपका नंबर कहीं भी घटने वाला नहीं है। आप बेहतरीन स्कोर करेंगे और इतना अच्छा स्कोर करेंगे कि आप सेवेंटी में सेवेंटी भी पा जाएंगे। बहुत आसान है, बहुत कठिन नहीं है, बड़ी आसान डगर है। बायोलॉजी को एक्चुअली में सब इग्नोर करके चलते हैं, सबका फोकस होता है केमिस्ट्री और फिजिक्स पे। अच्छी बात है, आप केमिस्ट्री फिजिक्स पे फोकस रखें, लेकिन उसके साथ साथ आधा घंटा डेली अगर आप इसको देते चलते हैं, सिर्फ थर्टी मिनट, तो आप भरोसा रखें कि आप सेवेंटी में सेवेंटी करने में आपको कोई भी हर्ज नहीं होगी, आप बड़े आराम से कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। पहले लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय।